Hello friends, hi, welcome back to my channel Indian vlogger REKHA. आज मैं आप सबके साथ fem gold bleach का रिव्यू एंड डेमो एक साथ लेके आऊंगी, लेके आई हूँ अपने चैनल में। मैं फेम की ब्लीच बहुत बार यूज कर चुकी हूँ, बट मैं ओकेशनली ज्यादा यूज करती हूँ, एवरीडे मैंने यूज नहीं करती। ये ब्लीच वगैरह क्या होता है, आप फेशियल 15 टू 20 डेज में या 1 मंथ में करवाओ ना गैपिंग में, तो आपकी स्किन के लिए अच्छा होता है। बट ब्लीच आप कंटिन्यू यूज करो ना 15 डेज या 1 मंथ में, तो इतना स्किन के लिए अच्छा नहीं होता। बट आप 3 मंथ 6 मंथ गैपिंग गैपिंग में अगर आप करो ना तो ठीक रहता है। मैं भी यूज करती हूँ, बट मैं कोई ओकेशन हो या कोई मैरिज हो या कोई फंक्शन हो तभी मैं यूज करती हूँ। तो आज भी मैं यूज करने जा रही हूँ, तो चलिए आपके साथ वीडियो शेयर। तो ये fem gold bleach है, special golden glow bleach in 15 minute. ये 15 मिनट के अंदर आपके फेस को पूरा चेंज कर देता है, बहुत अच्छा नेचुरल ग्लो आ जाता है स्किन के अंदर, आपके स्किन के अंदर बहुत अच्छा नेचुरल ग्लो आ जाता है, कलर इंस्टेंट फेयर हो जाता है। तो इसके अंदर आ, क्या क्या होता है, 24 कैरेट गोल्ड से बना हुआ रहता है, ऐसा कंपनी बोलती है। और बहुत ही रीजनेबल प्राइस में है, ओनली फॉर 65 रुपीज का ये मीडियम वाला पैक है। इसमें 3 टाइप के पैक आते हैं, एक स्मॉल, एक मीडियम, एक लार्ज वाला आता है। मेरा ये मीडियम पैक है। आ, और इसमें क्रीम बेस जो होता है 21 ग्राम होता है, पाउडर एक्टिवेटर जो होता है वो 3 ग्राम का होता है। एक्चुअली में क्रीम हमेशा ज्यादा ही होती है, जो एक्टिवेटर पाउडर होता है ना उसका, इन दोनों का रेशियो करेक्ट बैठना बहुत जरूरी होता है हमारे स्किन के लिए। तो क्वेश्चन ये आ रहा है, तो ब्लीच हमें क्यों क्यों यूज करनी चाहिए, क्या एडवांटेज होते हैं ब्लीच यूज करने के? फेशियल करने से भी तो ग्लो आता है। देखिए फेशियल अपनी जगह होता है, ब्लीच अपनी जगह होता है। ब्लीच से आपको इंस्टेंट ग्लो मिलता है जो फेशियल से आपको नहीं मिलता है। फेशियल का ग्लो आने में 2 टू 3 डेज टाइम लगता है आपका। लेकिन आप कंपेयर करोगे ना ब्लीच एंड फेशियल में, तो मैं फेशियल को ही सपोर्ट करूंगी, लेकिन हाँ ब्लीच भी बहुत अच्छा काम करती है। और आप आफ्टर ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव प्लस एज में तो आप यूज कर सकते हो। तो इसमें दिया है 5 ग्लो इन 15 मिनट, एक साथ आपके फेस पे 5 ग्लो आएंगे। कौन कौन से ग्लो आएंगे मैं बताती हूँ। Event skin tones, glowing skin, skin brightening, ammonia free होता है। और मैं आपको कुछ ब्लीच से रिलेटेड बातें बताना चाहूंगी। जिस ब्लीच का यूज हम लोग स्पेशली क्यों करते हैं, हमारे स्किन के अंदर बहुत सारे फेस पे होता है ना, बहुत हेयर होते हैं लाइक लिप्स के ऊपर या यहाँ पे चिक्स पे, तो उसको ब्लीच जो कवर कर देता है। फेशियल से वो चीज कवर नहीं हो पाती है और हमारे स्किन पे ग्लो तो आता है, वो तो बात अलग ही है। हाँ, ब्लीच यूज करने से पहले आप इसको टेस्ट कर लीजिए, हाथों में या फिर या चिन में भी कर सकते हो, लेकिन हाथ में सबसे बेस्ट होता है, क्योंकि बहुत सारे केसेस ऐसे होते हैं ना जिनकी सेंसिटिव स्किन होती है, उनको ब्लीच यूज करने से रैशेस हो सकते हैं, या आपके अगर स्किन पे पिंपल्स वगैरह होते हैं तो भी आप ब्लीच का यूज ना कीजिए। मैं आपको गलत एडवाइस कभी भी नहीं दूंगी। मैं मेरे वीडियोस में जो भी मेडिसिन या जो भी स्किन से रिलेटेड पार्ट प्रोडक्ट यूज़ करती हूँ तो मैंने खुद पर्सनली यूज़ किया, तभी मैं आप सबके साथ शेयर करती हूँ। और ये मैं आज आपके साथ लाइव यूज़ करके डेमो देके फिर आपको बताऊंगी। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साइड के बेल आइकॉन बटन को प्रेस जरूर कर दीजिएगा। और मेरा सेकंड चैनल भी आ, है आर्ट विथ Aarav and REKHA के नाम से, इससे ऐड है, आप जाके डिस्क्रिप्शन में चेक कर लीजिएगा, मैं लिंक शेयर कर दूंगी। तो आप मेरे सेकंड चैनल की भी वीडियोस को वॉच कीजिएगा, अगर वो चैनल भी पसंद आए तो उस चैनल को भी लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए डेमो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ये फेम की ब्लीच की क्रीम ले ली है मैंने। मैंने आपको इसके बारे में बहुत अच्छी तरीके से बता दिया है। फिर भी अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न हो तो इसके अंदर सब कुछ लिखा हुआ रहता है, साथ में एक पेपर देते हैं। देखिए एक क्रीम है, एक पाउडर और एक पेपर दे देते हैं। आपको कुछ भी कन्फ्यूज़न हो तो आप इस पेपर को अच्छी तरीके से रीड कर लेने से आपकी सारी कन्फ्यूजन दूर हो जाएगी। तो हमको क्रीम का बेस जो होता है वो ज़्यादा लेना चाहिए और पाउडर को क्रीम के हिसाब से वन थर्ड ही यूज़ करना चाहिए, because ज़्यादा यूज़ नहीं करना चाहिए पाउडर। इसमें रेशियो पेपर के अंदर आपका लिखा हुआ है। सबसे पहले मैं क्रीम ले ले रही हूँ और इसमें ये जो कंटेनर के अंदर क्रीम है इसमें मेरी तीन थ्री टू फोर टाइम हो जाता है अच्छे से। देखिए जितनी मैंने क्रीम ली उसका ओनली फॉर वन थर्ड ही मैं पाउडर यूज़ करूँगी। इसके बाद इसको आ, बहुत सावधानी से आप लीजिएगा, थोड़ा ही लेना है हमें, और नहीं फर्स्ट टाइम कर रहे हो तो आप थोड़ा थोड़ा करके भी डाल सकते हो। डालने के बाद हमको इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है कि कहीं पे भी दाने दाने ना रह जाए या फिर मो, मोटा पतला ना रह जाए, एकदम स्मूथ पेस्ट बना लेना है जो आप स्पून की हेल्प से घुमाओगे तो ठीक से बन जाएगा। उसके बाद आप अपने फेस को अच्छी तरीके से फेस वॉश से क्लीन कर लीजिए। और देखिए मैं अभी क्लीन करके ही बैठी हूँ जस्ट। फिर आप धीरे धीरे करके लगाइए और अपने को आइज़ के पास में नहीं लगाना है, आईब्रो पे भी नहीं लगवाना है, कानों पे भी नहीं लगाना है। और मेरे पास कोई हेडबैंड नहीं था, अगर आपके पास है तो आप हेडबैंड लगा लीजिए। मैंने टाइट करके जुड़ा ही बना के रखा था अपने बालों में, तो मैं इसको फिंगर की हेल्प से ही लगा रही हूँ क्योंकि बहुत अच्छी तरीके से मैश हो जाएगा फेस में। और इसको लगाने के बाद हमें फिफ्टीन मिनट का रेस्ट रेस्ट देना है। फिफ्टीन मिनट से ज़्यादा नहीं फेस पे अप्लाई करके रखना है, only for fifteen minute enough होता है। और फिर आप फ़ैन चला के या एसी चला के बैठ सकते हो ताकि आपको अच्छे से सूख जाए। और प्लीज़ माइंड मत लीजिएगा, विजय कुछ काम से आके बैठे थे फिर जाके रेस्ट कर रहे हैं, तो प्लीज़ माइंड मत लीजिएगा। तो अच्छी तरीके से मैंने लगा लिए। देखिए बालों की तरफ से बहुत बहुत माने सावधानी से लगाना पड़ता है, नहीं तो क्या आपके बाल भी पूरे गोल्डन हो जाएंगे। आईब्रो पे, बाल पे और आंखों के पास में बिल्कुल भी नहीं लगाना है। आंखों के नीचे तरफ से थोड़ा सा नीचे करके ही हमें लगाना है। तो धीरे धीरे करके करोगे तो हाथ बैठ जाएगा। और हमेशा ये याद रखिए, आप भले ही फेस पैक लगाओ, भले ही ब्लीच करो, कुछ भी करो, उसको खाली फेस पे अप्लाई नहीं करना है। फेस के साथ साथ हमें नेक के ऊपर भी अप्लाई करना है, नहीं तो क्या होगा, फेस आपका अलग दिखाई देगा, गला आपका अलग दिखाई देगा, तो वो देखने में बहुत गंदा लगता है। तो हमको दोनों को एक साथ लगाना है। तो देखिए मैंने पूरा फेस पैक लगा लिया है ब्लीच का। अब मैं फिफ्टीन मिनट इसको रेस्ट करने के लिए छोड़ दूँगी।
और उसके बाद हम अच्छा स्मूथ हैंकी ले लो या टॉवल ले लो, उसको रूम टेम्परेचर का जो पानी होता है ना, प्लेन पानी वाटर लेना है हमें। प्लेन वाटर से उसे कपड़े से हमें इस तरीके से पोंछना है जैसे मैं आपको बता रही हूँ। मैं दो बार करके पोंछूँगी ताकि थोड़ा सा भी मेरे स्किन में नहीं रह जाए, अच्छी तरीके से क्लीन हो जाए। तो ये मैं फ़र्स्ट टाइम अभी पोंछ रही हूँ और आप देख रहे हो जैसे जैसे ये साफ़ होता जा रहा है वैसे वैसे फेस आपको दिख रहा है कि फेस में काफ़ी पहले के हिसाब से चेंज आ गया है। देखो अब हमारी एज हो गई है, मैं भी थर्टी प्लस हूँ, तो जैसे जैसे अपने स्किन का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है। ये सब करना कोई ख़राबी नहीं होती, उल्टा हम अपनी एज के हिसाब से थोड़े से कम ही नज़र आएंगे और अच्छा होता है। ऐसी बात नहीं कि ख़राब है कि स्किन में इफ़ेक्ट हो जाएगा, बिल्कुल भी नहीं। फेशियल ब्लीच ये सब करवाते रहना चाहिए। और नहीं हो तो मैंने बहुत सारे आ, मसूर दाल का भी फेस पैक की वीडियो बनाई है, आप जाके उसको चेक कर लीजिएगा। और भी मैं होममेड वीडियोस लेके आऊँगी फेस पैक की, तो आप वो सब भी ज़रूर देखिएगा। तो मैं अच्छी तरीके से कपड़े से साफ़ कर ले रही हूँ, आप चाहो तो जाके अच्छे से प्लेन पानी से वॉश करना। अब उसके ऊपर आप एलोवेरा जेल अप्लाई कर लो। मेरे पास एलोवेरा जेल अवेलेबल नहीं है, मैंने एलोवेरा ही डायरेक्ट लगाया था, बट मैं उसकी वीडियो नहीं बना पाई, तो मैंने एलोवेरा लगा के यहाँ पे छोड़ दिया है। अब मैं इसको दो चार घंटे के लिए छोड़ दूँगी, ये ऐसे ही रहेगा, बाद में आप फेस वॉश कर सकते हो। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बाय।